T20 विश्वकप 2024 में भारत ने एक हाई वोल्टेज मुकाबले में पाकिस्तान को 6 रन से हरा दिया। इस जीत के साथ टीम इंडिया का सुपर आठ में पहुँचने का दावा मजबूत हो गया है। वहीं पाकिस्तानी टीम पर बाहर होने का खत्रा मंडरा रहा है। इस मुकाबले में कई ऐसे रोमान्चक मोड आए जब फैंस इस बात का अंदाजा नहीं लगा पा रहे थे कि मैच किस ओर मुडेगा। कई भारतिये फैंस ने तो भारत की खराब बल्ले बाजी के बाद टीवी ही बंद कर दिया था। टीम इंडिया ने असंभव को किया संभव। भारत ने पाकिस्तान को रोमान्चक मुकाबले में 6 रन से हरा दिया है। पहले बल्ले बाजी करते हुए भारतिये टीम 19 ओवर में 119 रन पर सिमट गई थी। जवाब में पाकिस्तान की टीम काफी मजबूत स्थिती में दिख रही थी। 14 ओवर में एक वक्त पाकिस्तान का स्कोर 3 विकेट पर 80 रन था, इसके बाद मैच पूरी तरह पलट गया। रिजवान शादाब हुए, आउट तो पाकिस्तान के उपर गिरी गाद जब टीम इंडिया का चला चाबुक, तो पाकिस्तान की हार पर नहीं लगा गाबू। 19 ओवर में जस्प्रीत बुमराह गेंदबाजी के लिए आये और उन्होंने इस ओवर में सिर्फ 3 रन दिये और इफ्तिखार का विकेट लिया। 20 ओवर में पाकिस्तान को जीत के लिए 18 रन चाहिए थे। फिर अर्शदीप ने सिर्फ 11 रन खर्च किये और इमाद वसीम को आउट कर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इस तरह टीम इंडिया ने असंभव को संभव में बदल दिया। टीम इंडिया की हार निश्चित लग रही थी लेकिन बुमराह, अर्शदीप, सिराज और हार्दिक की तेज गेंदबाजी की चौकडी ने भारत को मैच जिता दिया। पाकिस्तान की टीम 20 ओवर के बाद 7 विकेट पर 113 रन बना सकी। पाकिस्तान की ओर से नसीम शाह और हारिस रऊफ ने 3-3 विकेट लिए। वहीं मोहमद आमिर ने 2 विकेट लिए। शाहीन अफरीदी को एक विकेट मिला। आशा करता हूँ हमारे क्रिकेट फैंस को ये विडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर विडियो पसंद आया हो तो विडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाली प्रतेक लेटिस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके।